नवस्कार में हूँ श्वेता सिंग और आप देख रहे हैं आज तक वक्त हो चला है दस्तक देने का जिन्दा अदमी लाग का मरे तो सिस्टम के लिए जैसे खाक का क्योंकि एक जिन्दा व्यक्ति एक वोट बैंक भी तो है सरकारों को उसमें इस तरह का इक इंट्रेस्ट जरूर रहता है लेकिन मरने के बाद किस काम का क्या यही वज़े है कि मौत का जो आंकड़ा है वो दरसल है कुछ और एक बहुत बड़े इंवेस्टिगेशन की आवशक्ता इसमें थी और इसलिए आज तक ने अपने तमाम समवादाताओं को इस मुहिम में लगाया है ताकि सिस्टम को हम इस दस्तक से जगा जरूर सके क्या वाकई जितनों की मौते हो रही है वो सब कोरोना के मौतों के आंकड़े के तौर पर दर्ज हो रही है कम से कम बृत्यू के वाद ये सम्मान तो जरूरी है गंगा के किनारे ये जो दूर दूर तक लाल नारंगी पीले रंग के वस्त्र रेत के उपर बिछे दिखते हैं ये कोई धर्मक्षेत्र नहीं है ये कोरोना से युध के दौर में देखता वो कुरुक्षेत्र है जहां चारो तरफ शवों के रेतीले टीले गंगा के उपजाओ मैदान में उगाए ये शव किसके हैं? समान्य मौत के हैं? कोरोना से प्राण गवाने वालों के हैं? क्या इनकी गिंती सरकार के आंकलों में हुई है? सवालों के जंजावातों की दस तक है यहां पर जहां पहुंचे है संबाद्धाता शिवेंद्र श्रिवास्तव हम प्रियागराज के फाफा मोग पुल पर हैं जिसके ठीक नीचे का दुरश देख करके आपका दिल रहल जाएगा यह वो जगह है जहां पर अंतिन संस्कार कराने के लिए लोग आते हैं और यहां अगर आपकी नजर आगे एक किलोमेटर तक नहीं जाएगी तो सिर्फ और सिर्फ आपको लाशे दिखेंगी वो भी पूरी तरह से अंतिन संस्कार की हुई नहीं बलकि ऐसे ही रेत में एक दो फिट नीचे दबी हुई और यह जो नजारा है जो मंजर है यहां से अगर नजर जहां तक जाती है वहां तक ऐसे ही देखने को मिल रहा है जितने भी चमकते हुए कपड़े हैं वो लाशों के उपर ढखे हुए कपड़े हैं चारों तरफ डंडी अबास का टुकला गाड़ा बीच में गढ़्धा खोद कर शब अफनाया उपर से बालू भरी फिर राम नामी डाल कर पहचान मान ली कि यहां उनके अपने चिरनिद्रा में सो गए लेकिन ऐसा क्यों हुआ इस सवाल से पहले वो गिंती जिसे करना असंभाव है लेकिन गिनना जरूरी एक कोशिश शिवेंद्र शिवास्तों करते हैं हम प्रियागराज में फाफा मों में ठीक उचिजा खड़े हैं जहां पर लाशों के धेर लगे हुए रेत पर और हम आपको दिखाना चाहते हैं कि इनकी संख्या इतनी जादा है कि यहां से एक मिनिट तक चलकर जाने में हमें कितनी लाशे मिलते हैं दिखाएंगे आप गिनिये और देखिए कि अवयस्था का क्या आलम है यह लाश है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा शौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा यह अठारा सेकंड से भी कम समय में हमने अठारा लाशे गिनी हैं तो एक मिनिट में अगर साथ ला ली जाए तो एक किलिमेटर के दारे में जुतनी भी जगह नजर जाती है वहाँ सिर्फ लाशे और लाशे ही हैं हर सेकंड हर कदम जहां एक शव गंगा की रेत में दवा हो तो उसे क्या माने परंपराओं की चादर प्रशासन संभाव है यहां भी ओड़ा दे इस दलील के साथ कि अरे स्थानिय लोग दफनाते ही हैं लेकिन क्यों न इन सरकारी बयानों को जूट का कववा मान ले क्योंकि इस बात को कैसे स्विकार किया जाएगा कि अचानक उसी वक्त क्यों गंगा के किनारे लाशों के टीले उभर आए जब अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी हुई दवाओं का काल पड़ा इंजेक्शन का सूखा आया और इलाज को आम आदमी तरस गया वक्त बीतने के साथ जब ये रे तोड़ेगी बारिश होगी तो यही लाशें इस नदी के भीतर जाएंगी और संक्रमन का कारण भी बनेगी सरकार चाहे कितने ही दावे करें कि उन्हें जल पुलिस की तैनाती की है लोगों को अगाह किया है लेकिन जो महीनों से होता रहा लापरवाही उसका नतीजा जमीन पर दिख रहा है लाशें अंतिम संसकार के इंतजार में यहाँ पर विवस्था का इंतजार करती रही लेकिन न प्रशासन जागा न सरकार जागी लोग अपने परिजनों को ऐसे ही रेत के नीचे सुला कर चले गए और अब यह लाशें जब रेत हटेगी तो शायद पूछेंगी कि क्या उनको जब जीते वक्त जीने के लिए ऑक्सीजन दवाईयां और बेट्स की जुरूत थी उसकी कमी और सरकार और प्रशासन नहीं प सवालों की वज़ा ही है कि यही शिवेंद्र शिवास्ताओ जब उननाओ के बकसर घाट पर पहुचे तब भी सैक्रों की तादाद में शव रेत में दफन मिले जब गाजीपूर से बिहार के बकसर तक समबाददाता आशुतोश मिश्रा ने सच की दस्तक दी तो गंगा की लहरों के बीच अंगिनत शव बहते दिखे किनारे पड़े नजर आए अब प्रियागराज में एक बड़े इलाके में शव दफन दिखते हैं लेकिन शवों को नदियों में वहाने और रेत में दफनाने से रोकने के लिए आप जाकर बनी पेट्रोलिंग टीम को लगाने के यूपी में डीजीपी मुख्याले कहता है कि अब तक गंगा के किनारे से सिर्फ पुलिस को 49 शव मिले सरकारी आंकलों में अब तक वारानसी में महसाथ, गाजिपूर में 16, चंदावली में 8 और बलिया में 8 शव बरामत किये जाने की बाग कही गई है तो क्या इसी को सच मान लिया जाए? अगर हाँ, तो फिर प्रयाग राज में पाफा मौपुल के किनारे दबेशवों का सच क्या? स्थानी लोगों से हमने सवाल पूछा है, ध्यान से आप सुनिएगा सरकारी पन्नों में दर्ज मौत के आकड़ों के सच पर सवाल उठाते ये शवों के टीले और अस्थानीय लोगों के बयान के आधार पर हमने जिम्मेदारी निभाते हुए प्रयाग राज के माननी अजिल अधिकारी भानुचंद्र गोस्वामी से सच पूछा लेकिन डियम साहब का तुमानना है कि वो गंगा किनारे दफ्र शवों का सच अपनी जवाब देही के साथ बताना जरूर ही नहीं समझते हैं इसलिए लंबा इंतजार संबाददाता को करा के कुरसी से उठे और चल दिये इसके लिए जब हम जिरादिकारी से बात करने के लिए पहुँचे तो ना सिर्फ वो ग्यान देने लगे बलकि ये भी बताएं लगे कि बगार वक्त लिए कैसे मिलने आ पाए साथी साथ हमने जब उनसे जानना चाहा कि आखिरकार इतनी अवस्थक के पीछे क्या कारण है तो उन्होंने इसका जवाब देना भी ठीक नहीं समझा साशन इस तरफे भी हमने प्रयास किया कि उनसे किसी भी तरीके से उनका कोई जवाब या प्रशासन के तरफ से कोई कि रियक्शन मिल तक है लेकिन वो यहां से चुपचाब चले गए आप समझ सकते हैं कि इतने भैंकर दोर में जब कोविट की वज़े से तमाम लगातार लोगों की मौते हो रही है लोगों को अंतिम सस्कार करने तक के लिए ठीक सी विवस्था नहीं मिल रही है ऐसे में यकीन करेगा कि यूपी के डीजीपी कार्याले को गंगा के किनारे सिर्फ 49 शव पूरे प्रदेश में मिलते हैं और अकेले प्रयागराज में शवों की रेल लगी है शिवेंद्र श्रिवास्ताव प्रयागराज आज तक करोना के जो आकड़े हैं वो लगातार गिर रहे हैं और देश के लिए ये अच्छी खबर है क्योंकि 4 लाग के पार पहुचने के बाद करोना का जो आकड़ा है वो पहले 3 लाग से उपर और अब 2 लाग से उपर पहुच चुका है लेकिन मौतों का आकड़ा नहीं घट रह क्या कारण हो सकता हैne उत्तर प्रदेश में कोरोना से मौतों के सरकारी आंकलों और जमीनी हकीकत में फर्क मिलने के बाद अब बारी है राजस्थान, मध्य प्रदेश और बिहार में, सरकारी पन्नों में दर्ज, मौतों में भयानक और अपराधिक हिल्वाड पर दस्तक दी जाए राजस्थान में कोरोना से सबसे ज्यादा मौत जैपूर जिले में हुई लेकिन क्या जैपूर में ही सरकारी वेवस्था संक्रमन से मौत के सच का अंतिन संसकार करने में जूटी है संबाद्दाता शरत कुमार ने इसकी पड़ताल की पाया है कि राजस्थान सरकार के मुताबिक अकेले जैपूर में पिछले साल से लेकर अब तक कोरोना से 1578 लोगों की मृत्थी हुई मगर जब आज तक संबाद्दाता ने अस्पतालों से कोरोना प्रोटोकॉल के तहट 10 संसकार के रिए शम्षान भेजे गए शवों का अकला पता किया तो 2020 में 1409 शव और इस साल अब तक 1144 शव कोरोना प्रोटोकॉल के तहट शम्षान में जाने की बात सामने आई यानि पिछले साल से अब तक अस्पताल से कोरोना से जान गवाने वाले कुल 2523 शव कोरोना प्रोटोकॉल के तहट शम्षान भेजे गए यानि सरकारी आँख़े और शम्षान पहुचे शवों के बीच 945 शवों का अंतर अकेले जैपूर में विलता है और इस बात की गवाही जैपूर के मोक्ष धाम इन चार्ज आरके सारा भी देते हैं मौत के आंक्रे जैपूर भेजे जाते हैं उन्हें घटा कर बताया जा रहा है जोधपूर के अस्पताल से 18 मरीजों की मौत का आंक्रा भेजा गया तो सरकार ने पांच बताया हनुमानगर जिले के मुख्य चिकित साधिकारी ने 8 मौत कोरोना से होती हुई बताई तो राज ज्यादा सावधानों के लोग अगर सचा ही सामने आएगी तो हमारी कोशिस तो यह है कि जिद्नी कैजूल्टीज हुई है वो फिगर जनता के सामने रखा जाए मध्य प्रदेश की कहानी अब आपको दिखाते हैं जहां संबाद्धाता हेमेंद्र शर्मा ने सच खंगाला है पता चलता है कि भोपाल में सरकार के मुताबिक 2020 से 17 मई 2021 तक कोरोना से 854 लोगों की मृत्यू होती है लेकिन सिर्फ 2021 में 1 मार्च से 17 मई तक कोरोना प्रोटोकॉल से अंतिम संसकार के आँकले भोपाल में पता किये गए तो ये संख्या 2995 मिलती है गौालियर में भी सच की दस्तक आज तक ने दी जहां 2020 से अब तक कोविट से 485 लोगों की जान जाने का आकला सरकार देती है लेकिन इसी साल 1 अप्रैल से 17 मई तक यानि 2 महिने में 736 लोगों का अंतिम संसकार कोविट प्रोटोकॉल के तहत होने का आकला शम्शान घाट देते हैं बाकी का बाप सोच लीजिए रतलाम में सरकारी आकला कोरोना से मौत का 2 साल के भीतर 266 है लेकिन इसी साल 1 मार्च से 17 मई तक 816 लोगों का अंतिम संसकार कोरोना प्रोटोकॉल के तहत किया गया तो फिर सरकारी फाइलों में दर्ज मौते और शम्शान घाटों के शवों के बीच का थेल कौन खेल रहा है सागर जिले में 205 मौते 2 साल में कोरोना से हुई ये सरकार बताती है लेकिन शम्शान घाट कहते हैं कि 1 अप्रैल से 17 मई के बीची इसी साल यहाँ 775 लोगों का अंतिम संसकार कोरोना प्रोटोकॉल के तहत हुआ जानी समाने मौत के तौर पर अंतिम संसकार नहीं किया गया कौन है जो आम आदमी से जिन्दा रहते हुए भी खेलता है और मरने के बाद भी खिलवार करता है जैसे उत्तर प्रदेश के बईया में हुआ जहां अमानवियता की सारी हदें समवेदन शीलता की सारी सीमाओं को जला कर राक किया गया ये तस्वीरें उस पूरी व्यवस्था पर भरोसे का अंतिम संसकार करती है जिसे चुनती है जनता और मानती है कि हमारी रक्षा होगी इस वाइरल वीडियो में देखता है बलिया में गंगा किनारे मिले एक शव को पुलिस वालों ने अंतिम्प्रिया के नाम पर टायर जलाकर चोड़ दिया शव को जलाने में दावा डीजल का इस्तनाल किया और जब इस अमानवियता पर दस्तक दी गई तो पुलिस ने पांच पुलिस वाले सस्पेंड किये जिसके लिए पांच दोसी आरक्षियों को अमने निलंबित किया है और इस प्रकरण की पूरी जांच एडिश्टल यूपी राजस्थान मध्यप्रदेश ही नहीं बलकि आम आदमी की कोरोना से मौत के आंकडों में जूट की मिलावट बिहार तक होने का आरोप है जहां गंगा के नारे शव मिले उसी बिहार में मुख्य सचीव ने हाई कोर्ट को अपनी रिपोर्ट में बताया कि 1-13 माई के बीच बकसर में सिर्फ 6 लोगों की कोरोना से मौत हुई जबकि पटना के प्रमंडलिय आयुक्त ने अपनी रिपोर्ट में जानका रीदी कि 5-14 माई के बीच बकसर के शमशान घाट पर 789 शव जलाए गए इन शवों पर नंबर गेम करती हुई सरकारी क्रूर्टा पर हाई कोर्ट के जज़ भी अचंभे में पढ़ गए पूछने लगे सच किसे माने सरकार के वकील दुबारा नंबर पता करने की तारीख लेकर लोट आए आत्मा अजरमर होती है शरीर नश्ट होता है ये हिंदुस्तान के लोग सद्यों से जानते हैं लेकिन अब देश के राज्चों में मौत के आकले छिपाती सरकारों ने नया ग्यान जोड़ दिया कि महामारी में आम आदमी का सिर्फ शरीर ही नहीं बलकि उसकी गिंती भी सरक धानियों और शहरों की बाते नहीं करते हैं बलकि ग्रामीन भारत की भी बात करते हैं उन गाउं दूर दराज के इलाकों की भी बात करते हैं क्योंकि अगर कोरोना का संक्रमन वहां तक पहुँच रहा है तो जरूरी है व्यवस्था भी वहां पर पहुँचे और इसलिए हम सब्सक्राइब ने जाते हैं ताकि का सच हम लेकर आए वरना तो व्यवस्था की तरफ से बहुत सारी चीज़ें कर दी जाती है अलग-अलग राज्जों के हम बात कर रहे हैं अलग-अलग सरकारों की बात कर रहे हैं डिया हैं लेकिन कोई जाक कर पर देखने नहीं जाता कि क्या वो चल भी रहे हैं या नहीं राम राजी जैसा सपना दिखा कर राम भरो से जनता की जान करके अपनी नौकरी और अपनी कुर्सी की दुकान चलाने वाली व्यवस्था की भेट चले इन वेंटिलेटर्स को देखिए इनी वेंटिलेटर्स पर आम मरीज का इलाज करने के लिए दिल्ली लखनव पटना भोपाल जैपूर के प्राइविट अस्पताल प्रति दिन पचासो हजार रुपए तक लेते हैं वही वेंटिलेटर्स दर्भंगा के सबसे वड़े सरकारी मेडिकल कॉलेज के भीतर नौ महीने से इंतजार कर रहें कि किसी प्रशासनिक कलेजे में इतनी तो ताकत और दिमाग में समझ आए कि वो इन्हें चालू कर दे हकीकत की दस तक देने संबाद्धाता रोहित कुमार सिंग पहुचते हैं बिहार में एक कहवट काफी मशूर है भोच के समय कोहरा रोपना और शायद ये बिहार सरकार और बिहार के अस्पतालों पर कहावट पूरी तरीके से फिट बैष्ता है दर्भंगा मेडिकल कॉलेज और अस्पताल जो की इस इलाके का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज है यहां भी पीएम केर्स, फंड केर्स जरिये लगभग एक साल पहले 25 वेंटिलेटर और पूरी आईसियू की जो एक सेटप होता है वो अस्पताल को मुहिया कराई गए थी लकिन एक साल बीच जाने के बावजूद भी उन वेंटिलेटर का और आईसियू का जो है वो इस्तमाल अब तक शुरू नहीं हुआ है तो बस राम भरों से ही समझे इन मरीजों को जिन्हें यहां इलाज को मिल रहा है वरना कहीं इने वेंटिलेटर की जरुरत पड़ गई तो जिंदिगी बचाने वाले जीवन रक्षक उपकरण तो 9 महीने से पाल पोसकर रखे हैं बस काम नहीं कराया गया यह वो 25 वेंटिलेटर है जो जनता के पाइसे से जनता के लिए PMKS फंड के जरीए भेजे गाए अब बारित ही दस्तक देकर जवाब दे ही पूछने की अस्पताल प्रबशाइब प्रबशाइब संदन से हमने वो भी किया कोवीड अस्पताल है उतो नरसिंग स्कूल कॉलेज था वहां का वाइरिंग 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 का सेट अप उसमें आई सीव चलाना फिर भी हम लोग वाइरिंग कर वाए हैं नया ऑक्सीजन प्लांट लगा है उसके प्यूरिफिकेशन ड्र ड्राइरन में हम लोग सक्सेस्पुल नहीं हो रहा है तो पेसेंट को ले जाके कोई कैजूल्टी नहीं हो इसके चलते हम लोग ओवर स्योड जब हो जाएंगे तो फंक्सन हो जाएगा हम लोग सब सेट अप कर चुके हैं रोहित कुमार सिंग दर्भंगा आज तक गया और इसे लेकर सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या जो लेफ्ट व्यक्तिवाद के खिलाफ हुआ करता था वो खुद उसी का शिकार हो रहा है तो अप्रश्प्रम पगड़ाव ये जन्दकलिलन नेरे टो मनिश्यूलिलन नंपरस्प्रम पगड़ावन। येट्वम भायपरतवन वस्तवाव थेर इस नो वैक्सिनेशन नो ट्रीटमेन प्रोटोकोल केरल में निपाह वायरस ने अपने पायर पसारे तो राजिक की स्वास्थ मंत्री की कोशिशों ने वायरस फिल्म में उस मंत्री के किरदार तक को गढ़ दिया इनका नाम है केके शेलजा साधारां सी साड़ी और उच्च विचारों के साथ जनहित के कुशल प्रबंधन की पहचान बनी केके शेलजा जिनकी चर्चाब इसलिए क्योंकि केरल में निपाह वायरस से निपटने में बड़ी जिम्मेदारी स्वास्थ मंत्री के तौर पर इन्होंनी निभाई थी कोरोना की पहली लहर में जिनके कारण केरल मॉडल को देश भर में पहचान मिली कोरोना की दूसरी लहर में भी केरल में लाखो एक्टिव केस के वक्त मजबूती से मोर्चा सम्हालने वाली स्वास्थ मंत्री रही केके शेलजा को इस बार दोबारा सरकार बनाने वाले मुख्य मंत्री पी विजेन की कैबिनेट में जगा नहीं दी गई नए चेहरों के नाम पर जब स्वास्थ मंत्री रही केके शेलजा को दुबारा कमान नहीं मिलती तो सवाल उठता है आखिर क्या कारण है कि जिन मंत्री को संयुक्त राश्टर तक ने पिछले साल वर्ल्ड पब्लिक सर्विस डे पर पैनल डिस्कुशन तक के लिए बुलाया उन्हें ही केरल की विजेन सरकार में मंत्री नहीं बनाया जा रहा सोशल मीडिया में सवाल पूछे जाने लगे कि क्या व्यक्तिबाद और वन्शवाद की दस्तक अब लेफ्ट के भीतर पड़ चुकी है सवाल की वज़ा ये विजेन मुख्यमंत्री दुवारा बन सकते हैं लेकिन नेपाह से लेकर कोरोना वायरस तक के मोर्चे पर स्वास्थ के क्षेत्र में प्रमुग भूमिका निभाने वाली केके शेल्जा नए चेहरों के नाम पर हटा दी जाती है विजयन से ज्यादा वोट से जीत हासिल करने वाली केके शैल्जा को पार्टी विप की जिम्मेदारी अभी उनकी पार्टी ने दी क्या ये लेफ्ट सरकार का राइट फैसला है आज तक ब्यूरो अब देख रहे हैं दस तक मैं हूँ श्वेता सिंग और अब तूफान ताउते की बात करते हैं अरब सागर में उठा ये तूफान गुजराट से होते हुए अब राजस्थान की ओर बढ़ रहा है लेकिन अपने पीछे ये कई चुनोतियां छोड़ते जा रहा हैं खासकर भारतिय नौसेना के लिए अरब सागर के क्षेतर में चार छोटे जहाज फंस गए थे जिन्हें सोंवार को रेस्क्यू किया गया मुंबई के कोस्ट पर भी एक जहाज के साथ इसी तरह की समस्यातिय उसे भी बचाया गया लेकिन लोगों को ढूंडने का काम अभी भी जारी है और जैसे जैसे समय बीत रहा है वैसे वैसे नौसेना के लिए चुनोतियां बढ़ती जा रही है ताउते तूफान के पीच समंदर में जिंदगी बचाने की सबसे करी चुनोति से जूज रही है भारती सेना पीच समंदर में फसे चार जहाजों का जिंदगी की ऐसी तलाश भारती नौसेना ने कभी नहीं किये भारती नौसेना लगादार रेस्की ओपरेशन कर रही और लोगों को बचाने के लिए अपने सबसे मुश्किल मिशिन में जुटी है सबसे पहले उन चार जहाजों के बारे में जानी जिन पर 710 लोग ताउते तूफान की वज़े से फस गये बार्ज P-305 पहला जहाज था जिस पर 273 लोग सवार थे जिसमें से 177 को बचा लिया गया बार्ज P-305 के डूप जाने के बार चोहतर से ज्यादा लोग अब भी लापता बताए जा रहे हैं दूसरा जहाज बार्ज गाल कंस्ट्रक्टर जिस पर सवार सभी 137 को रेस्क्यू कर लिया गया है तीसरा जहाज बार्ज SS-3 और चौता जहाज सागर भूशन जिस पर 101 लोग फजे हैं जिनने खोचकर बचाव को काम जा रही है इस तरह अरब सागर छोटा जहाज P-305 धूग गया है और बागी तीम व्यापारिक जहाज समंदर में सुरक्षित हैं लेकिन जब ये चारों छोटे जहाज ताउते तूफान में थसे तो इनकी तरफ से नौसेन को मदद मांगी गए जिसके बाद ने भी पहले तीन और फिर पांच बड़े जहाजों को भेज़ दिया नौसेना के मुताबिक ताउते तूफान के पीच का ये खोच और बचाव अभ्यान हाल के दशकों का सबसे चिनौतिपूर अपरेशन है well this is one of the most challenging search and rescue operations I have seen in the last four decades as we speak four of our Indian Navy ships are on site that is Ioness Kochi, Ioness Kolkata, Ioness Talwar and Ioness Betwa for the last 20 hours these units have been battling to search and rescue as many people as they can through the dark night and challenging weather conditions सोंवार को चक्रवात की विज़े से P-305 नाम का जहाज मुंबई हाई के हीरा ओयल फील्ड के तट से दूर चला गया ताउदे जहाज का खत्रा बढ़ता दे जहाज में मौजूद चालक सरस्यों ने नौ सेना से मदद की गोहार लगाई और भारती नौ सेना तुरंट एक्शन में आ गई समंदर में फसे बार्ज P-305 में 273 लोग फसे हुए थे उनकी जिन्दगी को बचाने के लिए नेवी ने सबसे पहले आएनेस कोची को मदद के लिए भेजा आएनेस कोची के बार आएनेस कोलकाता और आएनेस तलवार को रैस की ओपरेशन में उतारा किया आपशोर सपोर्ट वैसल्स अहिल्या और ओशन एनर्जी को भी तदकार मदद के लिए रवाना किया क्या जब हम देखे की रेस्क्यू बोट कल आ गये था पांच बुझे तो उसके बाद हमको पता चल गया कि हमको रेस्क्यू कर लेंगे फिर आज सुबह सुबह नेवी का दो तिन चपर गुमरा था तो हमको वो लिया नेवी का पूरा अमला सुबार देरा से ही लोगों की जिन्दगी बचाने में लग गया सुबह होते ही P-81 सर्विलांस एरक्राफ और हेलिकाप्टर को गया रेस्क्यू ओपरेशन में उतारने से ओपरेशन की ताकत में इस्दावा हो गया चक्रवाद को देखते हुए भारती नुसेन पहले 11 गोता खोज दल तैनात कर रखी है 12 बार राहत दल और मैडिकल टीम को भी तैनात किया गया है दूफान प्रभावित राज्यों में जरूर पढ़ने पर इन्हें भीज़ड आए भारती नुसेना ने एक बार फिरे साबित कर दिया है कि वो देशवासियों के लिए किसी देवदूद से कम नहीं है जिसने बिना सवे गवाई अपनी भादुरी से सैक्रों लोगों की जिंदीगी को बचा लिए और इन लोगों के परिवारों को ऐसा तोफ़ा दिया है जिसे वो पूरी जिंदीगी नहीं भूल पाएंगे मुंबई से अभिशेक भला के साथ गौरव सावन दिल्ली आज तर डेप्यूटी चीव अफ नेवल स्टाफ ने खुद ये स्वीकार किया है कि किस तरीके से नौसेना के लिए ये काम बेहज चुनौती पूर्ण है और पिछले 40 सालों में ऐसा कोई ऑपरेशन हुआ नहीं है बहुत बारीकी से सारी चीज़ों को देखा जा रहा है हलोकि हमारे जो सैनिक होते हैं वो किसी भी असंभव को संभव कर सकते है किस तरीके से इस ऑपरेशन को किया जा रहा है उस पर अमल किया जा रहा है ऑपरेशन के जो प्रमुक है उनसे बातचीट की है मेरे सेयोगी गौरव सावन नेवल आप्स रूम से कॉमोडोर आलोक आनंद हमारे साथ जुड़ रहे हैं कॉमोडोर आनंद इस समय ताजा स्थिती क्या है जो सर्च एन रेस्क्यू आपरेशन्स मुंबई की समुदरी सीमा पर चल रहे हैं ओफ ते कोस्ट आफ मुंबई सर गरव जी जो हमें रिपोर्ट मिली थी उसके हिसाब से उस बार्ज पर 261 लोग थे तो जब हम वहाँ पर पहुँचे उस समय तक वो तितर बितर हो चुके थे पानी में तो और रोशनी कम होती जा रहे थी बहुत जबरदस्ट बारिश हो रहे थी और वहाँ पर लहरों की उचाई कम से कम 18 से 20 फीट मतलब जहाज की उचाई के बराबर लहरे थी तो उसमें लोगों को साइट करना और उनके पास जाके उनको फिर उठाना यह बहुत ही मुश्किल काम था और रोशनी भी अंधेरा हो रखा था उसके बावजूद कल शाम से लगे लगे हमने अभी तक उस 261 में से 183 लोगों को हमने बचा लिया है ऐसी स्थिती में ना आप हेलिकॉप्टर भेज सकते हैं और ना अप अपना लाइफ राफ्ट भेज सकते हैं तब कैसे रेस्ट्यू कर रहे हैं बिल्कुल सही का आपने ना तो हम अपनी बोट लोवर कर सकते हैं ना हम हेलिकॉप्टर लाँच कर सकते हैं उसके बावजूद 183 लोगों को बचा लेना 24 घंटे के अंदर अंदर ये मैं इसका पूरा पूरा क्रेडिट जो वहाँ पे शिप है और जो नेवल परस्नेल उन जह कर रहे हैं मैं उनको पूरा पूरा उनकी सराहना करना चाहूंगा और पूरा क्रेडिट उनको जाता है कि उन्होंने किस तरह से जो हमें बेसिक ट्रेनिंग सीमेंशिप की दी जाती है किस तरह से इनोवेट करके और इंजिनियर्टी अपनी दिखाके उन्होंने ये प्रेश गौरव जी हम हार कभी नहीं मानते हम लगे रहेंगे और हम तब तक लगे रहेंगे जब तक हम एक एक आदमी के बारे में शूर नहीं हो जाते हैं कि हमने जितने भी वहां पे लोग अभी जीवित हैं चाहे जिस भी जगह पे हो क्योंकि जो लहरे बहुत उची थी हवा बहु कोशिसों का हमें positive outcome मिलेगा नौसेना की जजबे को देखते हुए और पर बहुत तेज हवाएं चली और किसी ने किसी रूप में तबाही देखी गई गुजराट चुकी उसके केंदर में था और गुजराट में सबसे अधिक तबाही के आशंका थी हम आपको दिखाते हैं कि वहाँ पर अगर यह होटिन किसी गाड़ी के ऊपर जाकर गिरता तो क्या होता एमदबाद में ताउते तूफान की रफ्तार इतनी तेज रही कि बड़ी बड़ी इमारतें पस्त होती दिखी अब देखिए इस इमारत की छट को तूफान कितनी आसानी से पोड़ा ले जाता है तूफान से एमदबाद कुई तरह से अस्त व्यस्त हो गया है शहर की मुख्य सलके और उसके आसपास का पूरा इलाखा पानी में डूप चुका है ताउते ने एमदबाद की सूरत विकार करक्ती है एमदबादी नहीं गुजरात का जूना कड़ों या फिर राजी का अमरेली ताउते तूफान के असर से कोई नहीं पचपाया अमरेली में इस राजी की चपेट में एक पैट्रोल बंपा गया तूफान इसकी छट को अड़ा ले गया राजी में ताउते ने 40,000 से ज़्यादा पेड और हजारों विजली के खंबे गिला दी इसके अलावा तूफान की वज़ा से 196 छोटे बड़े रास्ते बंध हो गए पूरे गुजरात में 16,000 कच्चे घरों को नुकसान पहुंचने की खबर है इस तरह ये तूफान हजारों लोगों के सिर से छट छीन चुका है लेकिन समंदर के आज़ पास रहने वाले नाव में सोने वालों के लिए तूफान कभी न भूनने वाला वो सपना है जो उन्हें सारी जिन्दीगी याद रहेगा समंदर की लहरों पर जूलती ये नावें ताउते तूफान की ताकत का एहसास करवाने के लिए काफी है सोमनाथ में सोवार शाम को ये नावें समंदर के किनारे लंगर डाल कर खड़ी थी जो एंकर डाल कर इसको बांदा गया था लेकिन अचानक रात के वक्त में ये एंकर तूट गया हो और उसे तूटने के बाद वो समुंदर के अंदर चली गई लेकिन NDRF की टीन इनके साथ दगाता संपर्क में रही और कई घंटों की कड़ी मशक्कत के बाद इन सभी को बचा लिया गया सोमनाथ पूना गुजरात के वो इलाके रहे जहां ताउत्य तूफान की रफ्ता 130 किलोमेटर प्रते घंटे की रही इन तीन ही घंटे पर तूफान पांच जिरों से टकरा गया गीर सोमनाथ में तो तूफान की गती इतनी तेस थी किस फरनीचर शोरूम की पूरी छती उड़ गई चक्रवात ताउते ने किस कदर कहर बरबाया है उसकी सुबूत जो है वो यहां देखने मिल रहा है आप देख सकते हैं यहां पर पूरी पूरी जो छट है वो उड़ चुकी है दरसल यह एक शो़ूरूम है फरनीचर का शो़ूरूम है जिसकी छट जो है वो पूरी तरीके से उड़ चुकी है क्योंकि जो हवा की रफ्तार थी वो करीब 130 किलोमीटर से जादा यहां पर हवा की आप देख सकते हैं कि पूरा जो फरनीचर है वो पूरी तरह से नश्ट हो चुका है क्योंकि एक फरनीचर का शोरूम था आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो चक्रवात है उसने कहर बर पाया है यहां तक कि जो पूरी दिवार है वो दिवार भी तूट चुकी है और जो उ कोई नहीं था और साड़ा बार तक वो यह सब गिर गया था यहां से सोमनाथ में आज तक की टीम जहां भी गई हमें चारों तरफ ताउते तूफान से प्रभावित घर देखे शहर की सड़कों पर बड़े बड़े गिरे मेले जिससे सोमनाथ उना हाइवे भी प्रभावित हो गया चक्रवात ताउते ने कहर बर पाया है इस वक्त हम मौझूद है सोमनाथ उना हाइवे पर और यह हाइवे कल रात से जब से साइकलोन आया था तब से यहां पे बंद था आप देख सकते हैं कि यहां पे लाइन से जो पेड है वो हाइवे पे गिरे हुए है आप देख सकते ह कि किस तरीके से जो पूरा हाइवे है वहां पे पेड़ ही पेड़ दिखाई देते हैं दरहसल सुबह सुबह यहां पे इस हाइवे को शुरू किया गया और फिलहाल यहां पे पूरे अगर बात की जाए उना की तो यहां पे बिजली नहीं है और आप देख सकते हैं जो बड़ देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें आज तक